हमने इन टेक्स्ट साइटेशंस का इससे पहले मॉड्यूल्स में ज़िक्र किया और उसके मुख्तलिफ़ सूरतों को स्टडी किया, लेकिन ये जितनी भी रनिंग टेक्स्ट में साइटेशंस देते हैं आखिर में इनको Reference List में भी ज़ाहिर करना होता है। Reference List का फॉर्मेट और रनिंग टेक्स्ट में साइटेशंस का फॉर्मेट डिफरेंट होता है। अब हम उन्हीं तमाम साइटेशंस को जो मैंने टेक्स्ट में इस्तेमाल की हैं अपने थीसिस में या अपनी किसी रिपोर्ट में, उनको जब हम उनकी Reference List बनाएंगे तो उस Reference List के क्या फीचर्स होते हैं इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे, और फिर इसके बाद वाले मॉड्यूल्स में इन्हीं फीचर्स को हम फिर मिसालों के ज़रिए से देखेंगे कि ये आपकी Reference List में नज़र कैसे आते हैं। लेकिन कुछ जनरल असूल हैं जो आपको ज़हन में रखने हैं Reference List बनाते हुए। उनमें पहली बात यह है कि Reference List में Reference List हमेशा आपके थीसिस के एंड पे लिखी जाती है। मुख्तलिफ़ तरह की किताबों में देखने में आया कि लोग हर चैप्टर के बाद भी Reference List बना देते हैं, लेकिन थीसिस का जो फॉर्मेट हम यूनिवर्सिटीज़ में इस्तेमाल करते हैं उसमें Reference List आपके डॉक्यूमेंट के सबसे आखिर में एनेक्सर से पहले, आपका रिपोर्ट टेक्स्ट ख़त्म हो जाता है और अभी एनेक्सर्स आपने नहीं लगाए तो उससे पहले Reference List बनानी। Reference List को हमेशा नए सफ़े से शुरू करना है। आप टेक्स्ट लिख रहे थे, आपका टेक्स्ट ख़त्म हो गया किसी जगह, आगे स्पेस थी भी उस सफ़े पे, तो Reference List वहाँ से नहीं शुरू होगी, नए सफ़े से शुरू होगी और नए सफ़े पे दरमियान में लेवल वन की हेडिंग के स्टाइल में आप लिखेंगे रेफरेंसेस या Reference List का लफ्ज़ लिखेंगे और उस पेज से इसको स्टार्ट कर देंगे। इसकी हर एंट्री बिल्कुल लेफ़्ट ऑफ द पेज से शुरू होगी, फ्लश लेफ़्ट, ठीक है। लेफ़्ट मार्जिन छोड़ देना है। मसलन एक सफ़ा है जिसमें मैंने एक इंच का मार्जिन छोड़ा हुआ है, तो फ्लश लेफ़्ट का मतलब है कि जो भी मैं रेफरेंस लिखना शुरू करूँगा वो उस मार्जिन से आगे से शुरू होगा, लेकिन बिल्कुल लेफ़्ट अलाइंड होगा उसके साथ। पहली लाइन रेफरेंस की जो है वो बिल्कुल मार्जिन के साथ से शुरू होगी, जबकि अगर ये रेफरेंस एक से ज़्यादा लाइनों में जाएगा तो दूसरी, तीसरी या चौथी जो लाइन इस रेफरेंस की होगी वो बिल्कुल लेफ़्ट से नहीं बल्कि लेफ़्ट से पांच स्पेस इंडेंट करके लिखेंगे। यानी पहली लाइन अगर बिल्कुल मार्जिन के साथ शुरू हो रही है तो अगर दूसरी लाइन में जाएगा तो एक, दो, तीन, चार, पाँच स्पेसेस दे के आप इसका राइट अप शुरू करेंगे। ये एक जनरल प्रिंसिपल है जिसमें जिस तरीके से आप रेफरेंसेस बनाते हैं।
एंट्रीज़ के दरमियान और with in entry double space दी जाती है। अच्छा, ये असूल मौजूद है, हम पढ़ते भी हैं, लेकिन अमूमन जो यूनिवर्सिटीज़ का स्टाइल है फॉर्मेट करने का थीसिस को, उसमें इस्तेमाल इसको बहुत ज़्यादा नहीं किया जाता। कुछ यूनिवर्सिटीज़ करती हैं, किसी जगह नहीं है, तो आप अपनी यूनिवर्सिटी का फॉर्मेट फॉलो करेंगे। लेकिन इसका मतलब सिर्फ ये है कि जब मैंने एक रेफरेंस लिखा तो उसकी हर लाइन के दरमियान भी डबल स्पेस होगा और उसके बाद दूसरा रेफरेंस शुरू होगा तो पहले और दूसरे रेफरेंस के दरमियान में भी डबल स्पेस होगी। रेफरेंसेस को अलहदा करने के लिए भी डबल स्पेस है और with in references multiple lines को एक दूसरे से अलहदा करने के लिए भी डबल स्पेस दी जाती है। इसी तरह से आप के अगर रेफरेंस के अंदर किताब का ज़िक्र है, कोई मैगज़ीन का ज़िक्र है, जर्नल के नाम का ज़िक्र है, तो वो चीज़ें अटैलिक्स में आती हैं। ये बात आगे मॉड्यूल्स में जब मिसाल आएगी तो आप वहाँ पे बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आपने लिस्ट जब बनाई रेफरेंसेस की तो साफ ज़ाहिर है बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आएंगे और वो ऑथर के नाम से शुरू हो रहे होंगे ज़्यादातर। तो आपने जब लिस्ट को अरेंज करना होगा तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करने से मुराद है कि ए से शुरू करेंगे और पहले सबसे ए वो तमाम ऑथर्स के पेपर जो जिनका नाम ए से शुरू होता है वो तरतीब से आ जाएंगे। आपने ईयर से नहीं करना, नाम से, ऑथर के नाम से अल्फ़ाबेटिकली अरेंज कर देना है। अगर ऑथर जो हैं वो एक ही ऑथर के मल्टीपल पेपर्स हैं, मसलन किसी एक ऑथर के तीन रेफरेंसेस आ गए, तो आप जब ऑथर का नाम सेम हो जाएगा तो ईयर को देखेंगे। ये जनरल सा असूल है जो आपने फॉलो करना है जी हर काम इस पूरी लिस्ट में। सबसे पहले मैं अल्फ़ाबेटिकल अरेंज करूँगा। अगर एक ही तरह के दो नाम आ गए तो मैं उनके सेकंड नाम को देखूंगा कि जिसका सेकंड नाम अल्फ़ाबेटिकली पहले आता है वो पहले लिखा जाएगा और बाकी बात। अगर ऑथर का पहला नाम भी वही है, दूसरा भी वही है, तो फिर मैं ईयर ऑफ पब्लिकेशन देख लूँगा कि उसके पेपर किस साल में छपे हुए हैं। जिसका पेपर पहले छपा होगा वो पहले आएगा। अगर फ़र्ज़ कर लें उनके नाम भी डिटो कॉपी एक जैसे, ईयर ऑफ पब्लिकेशन भी एक जैसे हैं, तो फिर मैं उनका आगे जो रिसर्च पेपर का टाइटल लिखा हुआ है, जिसके रिसर्च पेपर का टाइटल का पहला लफ्ज़ अल्फ़ाबेटिकली पहले आता होगा उसको पहले लिखूँगा, दूसरे को बाद में लिखूँगा। अगर उनके पेपर्स के टाइटल भी एक ही लफ्ज़ से शुरू हो जाते हैं, एक ही अल्फ़ाबेट से शुरू होते हैं, तो मैं उससे अगली चीज़, यानी अगर वो let's say कि जर्नल का आर्टिकल है तो जर्नल का नाम देखूंगा कि वो किसका, किसके जर्नल का नाम अल्फ़ाबेटिकली पहले आता है।
अगर वो भी सेम हो जाएगा तो अगली चीज़ देखता हूँ। जब तक ये बिल्कुल सेम होते जाएंगे मैं उससे नेक्स्ट चीज़ को देखता जाऊँगा, जहाँ जाके डिफ्रेंशिएट कर सकूँगा उस हिसाब से तरतीब दे दूँगा। इतनी दूर तक अमूमन देखना पड़ता नहीं है, यूजुअली नामों से ही फ़र्क हो जाते हैं लोग, नामों से ना हो तो ईयर ऑफ पब्लिकेशन से तो ज़रूर हो जाते हैं। तो लिहाजा समझने की हद तक ये दुरुस्त है जो मैंने पैटर्न बताया, करने में ये इतना कॉम्प्लिकेटेड कभी भी नहीं होगा। तो आप ये सारी तफसील उसके बारे में लिखी गई है। अगर कोई ऑथर नहीं है तो जैसे मैंने पहले कहा, अगर कोई ऑथर नहीं है तो उसका या तो आपने टाइटल में से कोई लफ्ज़ लेके पहला यूज़ किया होगा या एनोनिमस लिखा होगा। तो जो भी चीज़ लिखी है उसको अल्फ़ाबेटिकली आपने अरेंज कर लेना है। एनोनिमस है तो एनोनिमस से शुरू कर लेंगे, तो वो तो ए से शुरू हो रहा है, लिहाजा वो टॉप ऑफ द लिस्ट चला जाएगा। तो अगर वो ऑथर नहीं पता था, टाइटल पता था, तो टाइटल का पहला लफ्ज़ लिखा होगा इन्वर्टेड कॉमास में। इन्वर्टेड कॉमास को इग्नोर करना है, टाइटल का पहला लफ्ज़ देखें अल्फ़ाबेटिकली कहाँ फिट आता है, उसको उसी सीक्वेंस में जहाँ वो अल्फ़ाबेटिकली आता है वहाँ लिख दीजिए। Do not underline, italicize or use quote marks for titles used instead of author's name. जब भी आप टाइटल यूज़ करते हैं तो उसको इटैलिसाइज नहीं करना, उसको कुछ नहीं करना, सिर्फ इन्वर्टेड कॉमास उसके गिर्द डाल देने। तो ये चंद एक बुनियादी असूल हैं Reference List को तरतीब देने के। अब आगे हम इन्हीं को मिसालों से देखते हैं कि इन्हीं की एग्जांपल्स आगे दी हुई हैं, उनके ज़रिए से इनको समझने की कोशिश करेंगे।